हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में और घटना चक्र के करंट इवेंट्स में हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। पिछले ईयर्स में जो क्वेश्चंस आए थे और एंटीसिपेटेड क्वेश्चंस आपको पता ही है किस तरीके से चलता है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि who has been appointed as Maharashtra's horticulture ambassador. तो देखिए दोस्तों, ये एक पुराना क्वेश्चन है, तो इसका सही जवाब क्या है? अमिताभ बच्चन जी को जो है महाराष्ट्र के हॉर्टिकल्चर एम्बेसडर बनाया गया था उस वक्त पे, ठीक है। तो अब किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं? देखिए, who has been appointed as brand ambassador to NBA India, ठीक है। तो देखिए आंसर है रणवीर सिंह। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है कि नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन जो है यूएसए की, उन्होंने रणवीर को जो है, रणवीर सिंह को नेशनल बास्केट एसोसिएशन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया था सितंबर 2021 में, ठीक है। <clears throat> इंसिडेंटली भुवन बाम जो बीबी की वाइन्स हैं वो उनको भी इसमें काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व किया जा रहा है और बास्केटबॉल को काफ़ी ज़्यादा प्रमोट किया भी जा रहा है, ठीक है। अभी हमारे इंडियन ओरिजिन के कैनेडियन थे, उनको भी एनबीए में जो है खेलने का मौका मिला है। तो ये अब एक ऐसा स्पोर्ट है जिसको इंडिया में बढ़ाया जा रहा है। नॉट टू मेंशन कि अभी देखिए रिसेंटली हमने देखा था कि क्रिकेट को जो है, क्रिकेट को जो है, जो आपकी होस्टिंग राइट्स हैं तो उसमें जो 2020 वर्ल्ड कप है वो यूएसए में भी किए जाएंगे। तो you know क्योंकि यूएसए में बास्केटबॉल और बेसबॉल का काफ़ी ज़्यादा क्रेज़ है, तो ये एक इंटर रिलेटेड चीज़ें हो रही हैं, चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन कैसे है कि who has been named as brand ambassador for Kerala's government genders equality campaign Samam. तो देखिए इसका सही जवाब क्या है, के एस चित्रा जो कि म्यूजिशियन है, उनको जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, ठीक है। अब समम एक ईयर लॉन्ग कैंपेन था बाय डिपार्टमेंट ऑफ कल्चर, ठीक है, जो कि जो सितंबर 4 में जो है पिछले साल लॉन्च किया गया था by CM Pinarayi Vijayan to bring awareness on gender equality, ठीक है। तो ये आपके है जो थोड़े से एंटिसिपेटेड क्वेश्चंस हो सकते हैं। ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया है, ताकि देखिए ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया है या फिर स्टेट बर्ड या स्टेट फिश या स्टेट की कुछ भी चीज़ है, इस टाइप के क्वेश्चन हाईलाइट में आते हैं तो इसके क्वेश्चंस आने के बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। अब द बुक एशेज डायरी 2015 जो है वो ऑथराइज़ की, ऑथर किसने करी थी, ऑथराइज नहीं माफ़ कीजिएगा, तो देखिए ये जो है माइकल क्लार्क जो है उन्होंने की थी। अब देखिए कि एशेज़ जो है, अब देखिए कमेंट सेक्शन में बताइए दोस्तों, एशेज़ जो क्रिकेट का एक जो टूर्नामेंट है ये कौन कौन से कंट्री के बीच में होता है, ठीक है। और साथ में बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी जो है, ठीक है, ये जो है ये कौन से कंट्रीज़ के बीच में होते हैं। बॉर्डर गावस्कर और एशेज़ जो है ये दो हैं, ठीक है। और इसमें गावस्कर का तो आपको नाम पता होगा, बॉर्डर का पूरा नाम बताइए कि किसके नाम पे था, ठीक है।
तो देखिए question of similar in text context कैसे आ सकते हैं कि who has written the book cooking to save your life. अब देखिए ये इसका आंसर है कि हमारे इकोनॉमिस्ट जो है अभिजीत बैनर्जी, उन्होंने जो है ये बुक लिखी थी, ठीक है। अब ये देखिए क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अभिजीत बैनर्जी जो है इनको नोबेल पुरस्कार मिला है, तो इन्होंने ये cooking for to save your life, ये एक्चुअल में कुकिंग के बारे में, डिनर पार्टीज़ वगैरह के बारे में इस बुक में लिखा हुआ है, तो बुक से रिलेटेड क्वेश्चन आपको आते ही हैं, ठीक है। अभी रिसेंटली जैसे शेन वॉर्न जो है, ठीक है, शेन वॉर्न की डेथ हो गई थी, तो उनके ऊपर भी एंटिसिपेटेड क्वेश्चंस आने की संभावना है, तो क्रिकेट से आप थोड़ा सा जुड़ते रहिएगा, ठीक है। और देखिए कि who has written book Indians inning the journey of Indian cricket from 1947, तो देखिए अयाज मेमन ने जो ये एक आपकी जो है बुक लिखी है, तो ये बुक्स पे भी आपके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। अब in which state Kandhamal is, ठीक है, तो गुजरात, महाराष्ट्र, उड़ीसा, राजस्थान, तो आंसर क्या है उड़ीसा। देखिए अब देखिए कि जो यहाँ नक्सलाइट का जो अटैक हुआ तो उसमें ये जगह जो है हाईलाइट पे आ गई थी, ठीक है। तो अब देखिए आपके जो प्लेसेस हैं, प्लेसेस में कोई भी घटना हुई है, ठीक है, वो प्लेसेस आपकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। तो अब किस टाइप का क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि रोहतांग पास जो है कौन से स्टेट में जो है सिचुएटेड है, तो कि हिमाचल प्रदेश में। अब ये क्यों न्यूज़ में थी, देखिए रोहतांग पास तो आपको पता है कि अटल टनल थी, लंबी है, ये भी अटल टनल क्या है, ये ऑफिशियली जो है सर्टिफाई कर दी है वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में, world longest highway tunnel ten thousand feet पे, ठीक है। तो ये अभी देखिए कोई रिकॉर्ड्स बना रहे हैं। अभी रिसेंटली क्या है, जब आपका टूरिस्ट सीज़न था तो वहाँ पे एक ट्रैफिक को लेके भी वहाँ पे एक रिकॉर्ड बना था, ठीक है। तो इस टाइप की जो चीज़ें हैं आपको पता होनी चाहिए। अब नंदुर मध्यमेश्वर बर्ड सेंचुरी जो है वो कौन से स्टेट में लोकेटेड है, तो सही जवाब क्या है, नासिक, महाराष्ट्र में। अब ये क्यों है, देखिए यहाँ पे एक बर्ड फेस्टिवल जो है वो हेल्ड किया जाएगा, कौन से अभी हेल्ड हुआ है मार्च पाँच और छः दो हज़ार बाईस में, ठीक है। तो इसलिए ये भी it was in the news. अगला क्वेश्चन पे चलते हैं कि an Indian who became जज for the second time in international court of justice is, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या है, दलवीर भंडारी इसका सही जवाब है। देखिए दोस्तों, अब यहाँ से मैं आपसे कमेंट सेक्शन में पूछता हूँ कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का जो हेड क्वार्टर्स है, where is it located, headquarters कहाँ पे लोकेटेड है, आप कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। अब देखिए कि थोड़ा इसके जानते कि चार इंडियंस जो हैं वो मेंबर रह चुके हैं आईसीजे के, ठीक है। अभी जस्टिस दल, दलवीर भंडारी जो है फॉर्मर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ये 2012 से सर्व कर रहे हैं। Former chief justice of India R S Pathak जो है वो 1989-91 से, और former chief election commissioner of India Nagendra Singh 1973-88, और सिंह जो हैं वो प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं कोर्ट के 85 88 और वाइस प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं 1976 और 79 और सर बी एन राव जो भी हैं, जो कि एडवाइज़र से कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के, वो भी 52 53 में रह चुके हैं। और आपको अगर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के बारे में थोड़ा और जानना है तो मैंने एक जो है करंट इवेंट्स में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के ऊपर भी अभी रिसेंटली पिछले हफ्ते करवाया था, आप प्लेलिस्ट में जाके उसको देख सकते हैं। अब देखिए कि where was World Economic Forum जो है 2021 हेल्ड। तो देखिए इसमें इसका सही जवाब क्या है, देखिए इसका सही जवाब है नन ऑफ द अबव। ये क्वेश्चन मैंने खुद बनाया है क्योंकि ये क्वेश्चन जो है 2015 का था, बट उसकी रेलेवेंस इतनी ज़्यादा नहीं थी, तो अब मैंने ये क्यों क्वेश्चन बनाया है वो आप जानते हैं। देखिए अभी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो इसकी वेबसाइट के अकॉर्डिंग है, जो एनुअल मीटिंग डेवोस स्विट्ज़रलैंड में होनी थी, ये जो है ओमिक्रॉन की वजह से कैंसिल हो गई थी, ठीक है। और दिसंबर में ये न्यूज़ आई थी, ठीक है। फिर उन्होंने कहा था जनवरी में होगी, फिर जनवरी में ना हो के अब उन्होंने बोला है कि जो है डेवोस क्लॉस्टर स्विट्ज़रलैंड में होगी, ठीक है जी, लेकिन अब ये समर्स में, मतलब कि आने वाले इस 2022 में होगी। तो आपको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के जो ये एनुअल मीटिंग होगी उसकी थीम के बारे में ज़्यादा ज़्यादा जो है ध्यान देना है, थीम से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आने की संभावना रहती है, ठीक है दोस्तों। अब जैसे सोर्स जो है ये मैंने इस सोर्स से ये न्यूज़ उठाई है, ठीक है। अब देखिए कि according to United Nations e government index 2018 India का रैंक क्या था, ठीक है। तो इंडिया का इसमें रैंक क्या था, देखिए नाइन्टी सिक्स्थ, ठीक है। अब 2018 का क्वेश्चन है, इसके आगे की रेलिवेंस किस तरीके से बनती है, देखिए कि अब देखिए कि what is the rank of India in digital quality of life index, ठीक है। तो देखिए इंडिया का थर्टी थर्ड जो है ई गवर्नमेंट में आ गया है, forty seventh on internet affordability आया है, ठीक है जी। और ये global index on digital quality जो है एक सौ दसवें कंट्री से हुई है, बहुत ज़्यादा लेटेस्ट है। तो ये आपको यहाँ से जो है रैंकिंग्स जो हैं इस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। अब digital quality of life index 2021 जो है ये किसने किया था, cyber security company Surfshark जो है एक ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड में है, ठीक है जी। और ये जो है इसकी कुछ पिलर्स हैं जैसे इंटरनेट अफोर्डेबिलिटी है, इंटरनेट क्वालिटी है, इलेक्ट्रॉनिक इंफ्रास्ट्रक्चर, एक सिक्योरिटी, ई गवर्नमेंट, इन सारे जो पैरामीटर्स इन पे देख के इसकी रैंकिंग देते हैं, ठीक है दोस्तों। <clears throat> अगला क्वेश्चन है कि मैगलीव क्या है। अब देखिए मैगलीव क्या है, मैगलीव जो है एक फास्टेस्ट कमर्शियल ट्रेन है, ठीक है। अब इसके जो है मैगलीव के 3.0 इस तरीके के बहुत ज़्यादा वर्जन आ गए हैं। तो ये क्वेश्चन जो है ये इस टाइप के क्वेश्चन जो है मैं सदाबहार क्वेश्चन मानता हूँ CRENT AFFAIRS में, ठीक है। इसमें ईजिली पूछा जा सकता है, जैसे कि आपसे पूछ सकता है कि परम क्या है, तो यू शुड नो कि एक सुपर कंप्यूटर है, क्या चीज़ है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं कि what is solar impulse two. तो देखिए सोलर इम्पल्स टू क्या है, सोलर इम्पल्स टू एक सोलर पावर्ड प्लेन है, ये उस टाइम पे न्यूज़ में था। अब इसी टाइप से क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, देखिए कि सोलर प्रोब जो है वो एक मिशन रिलेटेड है, किस चीज़ से रिलेटेड है, या फिर पूछा जा सकता है कि किस ऑर्गेनाइजेशन से, अगर आपको पता भी है तो। देखिए नासा की एक हिस्टोरिकल पार्कर सोलर प्रोब जो है ये सन को टच डाउन करने के लिए, ठीक है, ये एक जो है मिशन था और अभी रिसेंटली क्या है वो उसके ऑर्बिट के आसपास पहुंचा था, तो ये पिछले साल से काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, ठीक है। तो पार्क पार्क सोलर प्रोब जो है नासा का एक मिशन है, so you should know this, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि साइंटिस्ट ने वर्ल्ड स्मॉलेस्ट लाइट बल्ब जो है वो किस चीज़ से बनाया था? ये भी देखिए सदाबहार क्वेश्चन टाइप आ गया, चेंज नहीं हो सकता है, तो इसका सही जवाब क्या है? ग्राफीन जो है, ग्राफीन से जो है साइंटिस्ट ने जो है वर्ल्ड का smallest light bulb with the help of graphene जो बनाया गया है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए how many world heritage sites have been notified by UNESCO in India as of July 2022। ये माफ़ कीजिएगा जुलाई, क्योंकि अब मैंने इसमें 2022 जो है मैंने एडिशन करी है, but as of now today March इसमें लिखना था, जुलाई नहीं है, ठीक है। मार्च 2022 तक कितने हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें सही जवाब क्या है, देखिए अभी तक जो है 40 जो है हमारे पास वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो हैं यूनेस्को की वो हैं, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों कमेंट सेक्शन में बताइए कि रामसार साइट्स अभी एज ऑफ नाउ मार्च 2022, 2022, 2022 में कितनी है इंडिया में, ये कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है दोस्तों। तो ये थे ghatna chakra के थोड़े से क्वेश्चंस, ठीक है, एंटीसिपेटेड क्वेश्चंस। आपको आई होप कि इससे थोड़ा आइडिया लगा हो और अपनी प्रैक्टिस करते रहिए। आपसे कल weekly dose of current affairs में मुलाकात होगी, वहाँ पे वीक के जो है ट्वेंटी क्वेश्चंस जो बनते हैं वो मैं आपसे करवाऊंगा। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार, बाय बाय।